हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारी scienceclasses में। हम पढ़ रहे थे पिछले क्लास में साउंड। साउंड में हमने कुछ जनरल करैक्टरिस्टिक्स पढ़े थे साउंड के। आज हम बात करेंगे साउंड क्या है, एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है, वेव है। वेव किसकी वजह से? वाइब्रेशन की वजह से। पार्टिकल वाइब्रेट करते हैं तो हमें आवाज़ सुनाई पड़ती है। लेकिन अब यहाँ पे वाइब्रेशन हम बात करते हैं तो वाइब्रेशन हमें कई तरह के देखने को मिलते हैं। हम सबसे पहले बात करते हैं टाइप्स ऑफ वाइब्रेशन की। तो वाइब्रेशन में एक टाइप हम पढ़ेंगे क्या? नेचुरल वाइब्रेशन। ये बहुत ही कॉमन वाइब्रेशन है। कौन सा? नेचुरल वाइब्रेशन। ठीक है, नेचुरल वाइब्रेशन में क्या होता है बेसिकली कि अगर हमारे पास कोई भी कंपाउंड है, जैसे अगर, आ, अर्थ सरफेस पे हम देखते हैं जितने भी मटेरियल प्रेजेंट हैं, सारे पार्टिकल क्या करते हैं? वाइब्रेट करते हैं। क्योंकि सारे पार्टिकल इन नेचर होते हैं और पार्टिकल नेचर होंगे तो सबके पास अपनी वेवलेंथ होगी और वेवलेंथ बहुत लार्ज होती है, इसलिए पार्टिकल हमें हिलते डुलते हुए दिखाई नहीं पड़ते हैं। लेकिन सारे पार्टिकल क्या करते हैं? वाइब्रेट करते हैं। अब वाइब्रेट करते हैं तो उन पार्टिकल के पास अपनी क्या होगी? नेचुरल फ्रीक्वेंसी होगी। जैसे अगर हम बात करें पेंडुलम की, ठीक है, एक पेंडुलम फ्री फॉल में जब नेचर में डाला जाएगा तो यहाँ पे पेंडुलम जाएगा, पेंडुलम वापस आएगा, वापस आने के बाद यहाँ पे फिर से वापस जाएगा। तो ये क्या करेगा? अपना पाथ बार-बार कंटिन्यूअसली रिपीट करता रहता है। जैसे वॉच our clock देखी होगी आप लोगों ने, घरों में घड़ियाँ आती हैं, उनमें इस तरह के सिस्टम देखने को मिलते हैं। लेकिन जो घरों, घरों में घड़ियाँ आती हैं वहाँ पे क्या होता है? वहाँ पे फोर्स्ड वाइब्रेशन जनरेट होता है। ठीक है, तो कंफ्यूज मत होना, फोर्स्ड वाइब्रेशन अभी इसके बाद पढ़ते। तो बात कर रहे थे हम नेचुरल वाइब्रेशन, अपनी खुद की इनकी एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी होती है और लगातार ये वाइब्रेट करते रहते हैं। मतलब जिस फ्रीक्वेंसी से ये मूव कर रहे हैं उसी फ्रीक्वेंसी से ये कंटिन्यूअसली मोशन करते रहते हैं। जैसे पानी की लहरें उठती हैं, ये लगातार पत्ते पेड़ के या जो भी मटेरियल है अर्थ सिस्टम में, सराउंडिंग में, एयर में पार्टिकल, सबके पास अपनी कुछ ना कुछ क्या होती है, नेचुरल फ्रीक्वेंसी होती है। ठीक है, एक पर्टिकुलर एम्पलीट्यूड होता है। इसके बाद हम नेचुरल फ्रीक्वेंसी या नेचुरल वाइब्रेशन के बाद हम दूसरा पढ़ते हैं क्या, एक damped वाइब्रेशन होता है। Damped vibration natural vibration के ही समकक्ष ये damped वाइब्रेशन देखने को मिलता है। लेकिन जब हम बात करते हैं नेचुरल वाइब्रेशन की तो यहाँ पे वाइब्रेशन कंटिन्यूअसली फ्री फॉल में चलता रहता है। ये ज़्यादातर देखने को मिल सकता है वैक्यूम में, अगर कोई सब्सटेंस या रिएक्शन या पेंडुलम इस तरह से जब वैक्यूम में लाके यहाँ से छोड़ा जाएगा तो ये बार-बार अपना पाथ रिपीट करता रहेगा। लेकिन चीज़ यहाँ पे ध्यान देना कि जब हम damped Vibration की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे वाइब्रेशन क्या होता है, एक बार फुल्ली क्या किया गया, स्टार्ट तो हुआ, जैसे हमने बोला तेजी से बोला, लेकिन धीरे धीरे क्या हो गई, दूर जैसे जाते गई आवाज़ क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो इसके हम नेचुरल वाइब्रेशन की बात करें तो नेचुरल वाइब्रेशन का जो कुछ वेव डायग्राम कुछ इस तरह से दिखेगा, कंटिन्यूअसली मोशन में इस तरह से वेव्स आगे बढ़ती जाएंगी, इनका एम्पलीट्यूड और वेव वेलोसिटी में कोई चेंज नहीं देखने को मिलेगा। लेकिन damped Vibration क्या होता है, एक टाइप ऑफ ऐसा वाइब्रेशन होता है जहां पे वेव स्टार्ट तो होती है हाई एम्पलीट्यूड से, लेकिन फिर धीरे-धीरे क्या होता है, एक पर्टिकुलर पॉइंट पे धीरे-धीरे आवाज़ करती हुई, जैसे अब, अब हम क्या बात करते हैं, एक ट्यूनिंग फॉर्क। ट्यूनिंग फॉर्क क्या है? ट्यूनिंग फॉर्क एक ऐसी डिवाइस है, कुछ इस तरह का शेप होता है, मेटेलिक फॉर्म्स होते हैं इसके, ठीक है, मेटेलिक फॉर्म्स होते हैं और ये इसका बेस होता है, बेस से ये क्या होता है, अटैच्ड होता है। इसको हम ले जाके जब किसी रबड़ पे या लकड़ी पे स्टक करते हैं तो ये क्या करते हैं, पार्टिकल्स वाइब्रेट करते हैं। और जब ये वाइब्रेट करते हैं तो हम कान के पास अगर इनको लेके जाएंगे तो हमारे कानों में एक आवाज़ सुनाई पड़ती है जिसकी टोन सिंगुलर होती है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, मोनोटोन। मतलब कोई वाइब्रेशन देखने को नहीं मिलता है, एक सेम काइंड ऑफ टोन हमें कंटिन्यूअसली सुनाई पड़ती है, इसलिए इसको बोलते हैं क्या, मोनोटोन। ऐसी टोन जो एक सिंगल आवाज कंटिन्यूअसली करती जाती है, एक तरह से जैसे मच्छर ने क्या के पास भुनभुनाता है, आके थोड़ी देर तक बिन, उसके बाद फिर धीरे धीरे आवाज़ क्या हो जाती है, स्लो डाउन होती जाती है। तो क्या होता है, सेम आवाज़ लगातार कह रहा है, इसलिए इसका मतलब क्या हो गया, ये मोनोटोन हो गई, ठीक है। तो ये हो जाती है मोनोटोन। और यही क्या होता है, damped Vibration का भी एग्जाम्पल होता है। जैसे हमने इसको क्या किया, स्टक किया एक बार, उसके बाद कान के पास लेके आए तो इसके पार्टिकल वाइब्रेट करते हुए धीरे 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 क्या हो जाते हैं, स्लो डाउन हो जाते हैं। अब ये स्लो डाउन क्यों होते हैं, क्योंकि एनवायरनमेंट में, सराउंडिंग में क्या है, पार्टिकल्स प्रेजेंट है, और पार्टिकल्स जो प्रेजेंट हैं उनकी वजह से इनमें क्या देखने को मिलता है, फ्रिक्शन। जैसे ये पेंडुलम जब आगे गया, आगे जाने के बाद ये जब वापस आएगा तो जितनी एनर्जी से यहाँ पे आएगा उतनी एनर्जी से जब यहाँ तक पहुंचेगा तो इसमें क्या है, पार्टिकल्स रास्ते में जा रहे हैं, रास्ते में बहुत सारे पार्टिकल्स प्रेजेंट होंगे, एयर के पार्टिकल्स हो सकते हैं, ठीक है, सराउंडिंग में बहुत सारे पार्टिकल्स देखने को मिलेंगे, जिसकी वजह से ये क्या करेगा, फ्रिक्शन करेगा। और जब हम बात करेंगे फ्रिक्शनल एनर्जी की, तो फ्रिक्शनल एनर्जी क्या करती है, एनर्जी हीट के फॉर्म में लॉस कर देती है। तो एक बार ये पेंडुलम यहाँ तक जाएगा, फिर अगली बार यहाँ तक, और फिर अगली बार यहाँ तक, और फिर धीरे-धीरे यहाँ तक पहुँच के एटलीस्ट जीरो पे स्टॉप हो जाएगा। तो ये मोनोटोन फॉर्म धीरे-धीरे क्या हो जाती है। इसी तरह सारी टोन्स की बात करेंगे, जो भी प्रोडक्शन हो रहे थे वाइब्रेशन के, आवाज़ के, कुछ समय के बाद उनकी आवाज़ क्या हो जाती है, स्लो डाउन हो जाती है। तो वो क्या कहलाते हैं, damped Vibration. अब Damped vibration के बाद की अगर हम बात करें तो एक और वाइब्रेशन इसके साथ काज करता है जिसको बोलते हैं हम क्या, Forced vibration. क्या बोलते हैं? Forced vibration. ये हम बात कर सकते हैं ऐसी घड़ियों की जो पेंडुलम में लगी होती हैं, कंटिन्यूअसली मोशन करती हैं, क्योंकि जब किसी वेव को या पार्टिकल को कंटिन्यूअसली एक फोर्स प्रोवाइड कराया जाता है जिसकी वजह से जो वाइब्रेशंस हैं वो बार-बार रिपीटेड रहते रहते हैं, बने रहते हैं, और इनकी जो फ्रीक्वेंसी है वो नेचुरल वाइब्रेशन के बराबर देखने को मिलती है, लेकिन एक कंटिन्यूअस फोर्स बना रहता है। जैसे झूला है, झूले में जब झूला तुम्हारी ओर आता है तो उसको बराबर एक पॉइंट से खड़े होकर बार-बार ऐसे धक्का देते रहेंगे, और जब धक्का देते रहेंगे तो झूला आगे जाता जाएगा, फिर वापस आएगा, जाएगा, आएगा, और लगातार उसी स्पीड से आता और जाता रहेगा। वो किसका एग्जाम्पल हो जाएगा? फोर्स्ड वाइब्रेशन में। ठीक है, फोर्स्ड वाइब्रेशन में क्या होता है, एम्पलीट्यूड कैसा रहता है, एम्पलीट्यूड स्मॉल होता है, स्मॉल होता है, और जो फ्रीक्वेंसी होती है वो सिमिलर हो जाती है। फ्रीक्वेंसी कैसी हो जाती है? फ्रीक्वेंसी सिमिलर हो जाती है, ठीक है ना। तो किसमें? फोर्स्ड वाइब्रेशन में एम्पलीट्यूड छोटा रह जाता है। फोर्स्ड वाइब्रेशन के साथ साथ अगर हम बात करें तो हमें एक नया टर्म यहाँ पे पढ़ने को मिलता है जिसको हम बोलते हैं क्या, रेजोनेंस। रेजोनेंस एक ऐसा केस होता है, रेजोनेंस जो होता है ये एक ऐसी फिनोमिनन है, पूछा जाता है रेजोनेंस क्या है, तो resonance is a phenomenon in which while applying a forced vibration the frequency of that body will get equal to the natural frequency of that. ठीक है, तो जब हम किसी बॉडी के समकक्ष कोई नया फोर्स अप्लाई करते हैं या फोर्स लगाते हैं तो उसमें जो फ्रीक्वेंसी जनरेट होती है, वाइब्रेशन जनरेट होता है, वो उस बॉडी के नेचुरल वाइब्रेशन को मैच कर जाता है। उस केस को बोलते हैं हम क्या, रेजोनेंस। ठीक है, अब जब रेजोनेंस मैच कर जाता है फ्रीक्वेंसी और फ्रीक्वेंसी और फ्रीक्वेंसी ओवरलैप करती है, और जब फ्रीक्वेंसी ओवरलैप करती है तो यहाँ पे हाई एम्पलीट्यूड हो जाता है। ठीक है, फ्रीक्वेंसी ओवरलैप कर जाती है और कंडीशन क्या कहलाती है, रेजोनेंस। ठीक है ना, रेजोनेंस एक ऐसी फिनोमिनन है जिसमें जब हम किसी बॉडी पे एक फोर्स अप्लाई करते हैं, वाइब्रेशन बॉडी पे, तो बॉडी वाइब्रेट करती है और उसकी Vibration Natural Vibration के बराबर हो जाती है। That is what तो पीछे लिखा हुआ है, मतलब रेजोनेंस। अब बात करते हैं रेजोनेंस की, तो रेजोनेंस के केस में एम्पलीट्यूड कैसा हो जाता है? हाई हो जाता है। फोर्स वाइब्रेशन और जो वाइब्रेशन नेचुरल बॉडी का था, दोनों क्या हो जाते हैं? मैच हो जाते हैं, मिक्सअप हो जाते हैं, ठीक है। और दोनों मिक्सअप होने की वजह से क्या हो जाती है? एक हाई एम्पलीट्यूड जनरेट होती है, जिसकी वजह से लाउड साउंड सुनाई पड़ता है, ठीक है। रेजोनेंस की वजह से लाउड साउंड सुनाई पड़ता है। इस तरह का एक क्वेश्चन बार-बार पूछा जाता है आप लोगों के बोर्ड में। इस तरह से एक ट्यूनिंग फॉर्क बना होता है। ट्यूनिंग फॉर्क अगर एक वुडन बॉक्स ए में रख दिया जाता है और दूसरा ट्यूनिंग फॉर्क एक वुडन बॉक्स बी, एक सिरा क्या कर दिया जाता है? ओपन कर दिया जाता है। तो जब हम यहाँ पे ट्यूनिंग फॉर्क में एक फोर्स अप्लाई करते हैं इनके फॉर्म्स में, इनके फॉर्म्स को जब हम धक्का देते हैं तो ये क्या करते हैं? वाइब्रेट करना शुरू करते हैं। और जब ये वाइब्रेट करते हैं तो इनके वाइब्रेशन की वजह से यहाँ पे क्या हो जाती है? एक फोर्स जनरेट होती है और पार्टिकल्स यहाँ पे क्या करते हैं? मूवमेंट्स ऑन करते हैं। पार्टिकल्स क्या है? इस वुडन बॉक्स के अंदर उनको बड़ा वॉल्यूम मिल जाता है, बड़ा साइज मिल जाता है, जिस वजह से ये हाई एम्पलीट्यूड के साथ आगे मोशन कर पाते हैं। और जब ये मोशन करते हैं तो ये हम पाते हैं कि ये सीधे-सीधे वुडन बॉक्स बी की तरफ मूव कर जाते हैं और जिसकी वजह से ये ट्यूनिंग फॉर्क भी क्या करने लगता है? वाइब्रेट करने लगता है। और ये वाइब्रेशन कब हुआ होगा? जब इसकी वाइब्रेशन फोर्सफुली अप्लाई करने के बाद इसकी नेचुरल फ्रीक्वेंसी के बराबर हो गए होंगे। तो ये फेनोमेनन किसकी वजह से हो जाती है? रेजोनेंस की वजह से, ठीक है ना। रेजोनेंस के कुछ और काजेस देखने को मिलते हैं, जैसे एक सिंपल सा काजेस बार-बार पूछा जाता है कि जब कोई भी आर्मी मैन या आर्मी का मार्चिंग होती है, मार्चिंग तो जानते हैं ना, पैदल लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट तेजी से जाते हैं, तेज फ्रीक्वेंसी क्या है, बार बार पैर ऊपर नीचे ऊपर नीचे, तो बार बार क्या होते हैं, एक फोर्स अप्लाई करते हैं सराउंडिंग में, जिसकी वजह से सराउंडिंग के जो पार्टिकल्स हैं उनमें क्या होता है, एक फ्रीक्वेंसी जनरेट होती है। और क्या, कौन सी फ्रीक्वेंसी? Forced vibration की। और वो फोर्स्ड वाइब्रेशन जब आसपास कोई ब्रिज प्रेजेंट होता है, अगर उसकी फ्रीक्वेंसी से मैच कर जाते हैं तो ब्रिज क्या हो जाएगा, कोलैप्स कर जाएगा, डैमेज हो जाएगा। जैसे ये मार्चिंग करते हुए जा रहे हैं और यहाँ पे कहीं एक ब्रिज लगा हुआ है, ठीक है ना, ये है ब्रिज, ये ब्रिज बना हुआ है और यहाँ से आर्मी मैन्स क्या है, इस ब्रिज के ऊपर से गुजर रहे हैं। अगर मार्चिंग करते हुए गुजर रहे हैं तो इसके पार्टिकल्स पे वाइब्रेशन जनरेट होगा और ये जो वाइब्रेशन है वो कैसा हो जाएगा, नेचुरल फ्रीक्वेंसी के बराबर हो जाएगा। उस केस में ये पुल क्या हो जाएगा, टूट के नीचे गिर जाएगा और काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो सकता है। इसी वजह से इनकी जो मार्चिंग है आर्मी मैन्स की, वो क्या होती है, ब्रिज के आसपास जाने से रोक दी जाती है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं जब फाइटर जेट्स, ठीक है, या हाई क्या सुपरसोनिक प्लेन्स या सुपरसोनिक जेट्स जब क्या है गुजरते हैं किसी बिल्डिंग के आसपास, तो बिल्डिंग के जो ग्लास होते हैं वो सब क्या हो जाते हैं, टूट जाते हैं। क्यों टूट जाते हैं? क्योंकि उनकी नेचुरल फ्रीक्वेंसी उस पार्टिकल की जो फ्रीक्वेंसी है जिसकी वजह से वो तेजी से फोर्स अप्लाई हुआ है उससे मैच हो जाती है, और फ्रीक्वेंसी मैच होने की वजह से वो क्या हो जाते हैं, ब्रेक कर जाते हैं, टूट जाते हैं। इसके अलावा एक और एग्जांपल आपको देखने को मिलता है, जैसे हम रेडियो की बात करते हैं, रेडियो ट्यूनिंग। रेडियो तो सबने देखा होगा ना, हाँ, जमाना तो अब काफी कब बदल गया है, रेडियो अब तो एफएम सुनते हैं सीधे सीधे, किस पे, किस पे सुन लेते हैं रेडियो, अब तो सीधे सीधे सुन लेते हैं ना मोबाइल पे। लेकिन एक जमाना था जब रेडियो स्टेशन पे एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी, अभी भी कुछ जगहों पे रेडियो देखने को मिलता है, ठीक है। यहाँ पे क्या होता था, जब एक नेचुरल फ्रीक्वेंसी जो हवा में सैटेलाइट के थ्रू फ्रीक्वेंसी या रेडियो वेव्स घूम रही होती हैं, उन वेव्स को कैप्चर करने के लिए यहाँ पे एक फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेटर लगा होता है, और फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेटर इसको रोटेट कराते हैं, और रोटेट कराने के बाद वही सेम फ्रीक्वेंसी और ये जो कैप्चरिंग डिवाइस है वही सेम फ्रीक्वेंसी जब दोनों आपस में मैच कर जाती हैं, लाइक अगर हमें बात कर रहे हैं 93.5 रेड एफएम की, तो ये जो रेड एफएम है ये तभी सुनाई पड़ेगा जब हम यहाँ पे इसको फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेट कर लें 93.5 पे, और उतनी ही फ्रीक्वेंसी जो हवा में तैर रही होगी, दोनों फ्रीक्वेंसी क्या कर जाएंगी, रेजोनेंस फेज में आ जाएंगी, तब हमें रेडियो सुनाई पड़ने लगेगा। उस चैनल पे जो भी डाटा भेजा जा रहा होगा वो हमें रेडियो में सुनाई पड़ने लगेगा। तो ये फिनोमिनन समझ में आई आप लोगों को, रेजोनेंस। आइए पढ़ते हैं साउंड की कुछ प्रॉपर्टीज पे, जिसकी हम बात करते हैं। सबसे पहले एम्पलीट्यूड एंड इंटेंसिटी। सबसे पहला हम बात करेंगे किसकी, एम्पलीट्यूड एंड या और इंटेंसिटी। इंटेंसिटी इसको बोलते हैं हम Loudness. Loudness कि हम जब बोल रहे हैं तो आपको आवाज कितनी तेजी से सुनाई पड़ रही है, वो रिस्पॉन्सिबल कौन होता है, एम्पलीट्यूड रिस्पॉन्सिबल होता है। एम्पलीट्यूड क्या होता है, maximum displacement either side from the crest are true और कंप्रेशन are बताना है रेयर फ्रैक्शन। तो ये क्या है, इनमें चाहे ऊपर की तरफ चाहे नीचे की तरफ जितना मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट देखने को मिलता है वही क्या कहलाता है, एम्पलीट्यूड। यही तो होता है ना एम्पलीट्यूड, ये वाला लेंथ एम्पलीट्यूड। अब यहां पे जब बात करते हैं तो ये कंडीशन क्या हो जाती है, फ्रीक्वेंसी सेम हो जाए, अगर क्या हो जाए, फ्रीक्वेंसी एंड वेवलेंथ सेम हो जाए, बट वाइब्रेशन यानी कि एम्पलीट्यूड अगर डिफर कर रहा हो, यहाँ पे हम एम्पलीट्यूड को सब हेडिंग से हटा सकते हैं क्योंकि प्रॉपर्टी एम्पलीट्यूड नहीं है, प्रॉपर्टी इंटेंसिटी और Loudness है। तो यहाँ पे जब बात करते हैं तो एम्पलीट्यूड अगर ज्यादा होगा तो ये डायरेक्टली डिपेंड करता है कौन, Loudness. Loudness डिपेंड करता है एम्पलीट्यूड पे। जैसे हम जब धीमे से बोलते हैं आराम से तो बात करते हैं Loudness, तो loudness is a property of sound which distinguish in between the Loud sound and soft sound. Soft जैसे अभी हमने बोला काफ़ी धीमे से, अगर हम ये चिल्ला के बोल रहे हैं ये तो क्या है, लाउड, तेज से। अगर हम सॉफ्टली बोल रहे हैं एकदम आराम से तो क्या हो गई, लाउड साउंड और सॉफ्ट साउंड, दोनों के बीच में डिफरेंट करने की साउंड की जो प्रॉपर्टी होती है वो क्या कहलाती है, Loudness कहलाती है। और Loudness डिपेंड करती है किस पे, एम्पलीट्यूड पे। Loudness की अगर हम बात करें तो Loudness डिपेंड करती है किस पे, डायरेक्टली डिपेंड करती है एम्पलीट्यूड पे। किस पे, एम्पलीट्यूड पे। अगर एम्पलीट्यूड ज्यादा होगा तो Loudness ज्यादा होगी, एम्पलीट्यूड कम होगा तो Loudness कम होगी। ठीक है ना, कोई कंफ्यूजन तो नहीं Loudness को लेके। अब यहाँ पे एक टर्म आता है इंटेंसिटी ऑफ साउंड। इंटेंसिटी क्या होती है? इंटेंसिटी बेसिकली अगर हम बात करें तो ये डायरेक्टली डिपेंड करती है किस पे, एम्पलीट्यूड पे। एम्पलीट्यूड के स्क्वायर पे डिपेंड करती है। मतलब इंटेंसिटी क्या होती है, कितनी तेजी से लाइट आपके पास पहुँच सकती है, या आवाज की बात करेंगे साउंड कितना तेज आपको सुनाई पड़ सकता है, कान के पर्दे को चीरती हुई जो आवाज आती है बहुत डरावनी सी, वो क्या हो जाती है, हाई इंटेंसिटी की साउंड होती है। जब बहुत तेजी के साथ ये नुकसान पहुँचा सकती है आपको, नॉइज भी काज करती है। यहीं पे हम पढ़ेंगे क्या, Loudness और एम्पलीट्यूड के टर्म्स में इंटेंसिटी। इंटेंसिटी जो होती है ये बेसिकली किस पे डिपेंड करती है, डायरेक्टली एम्पलीट्यूड पे डिपेंड करती है, और ये एम्पलीट्यूड के स्क्वायर पे डिपेंड करती है, एम्पलीट्यूड के स्क्वायर पे डिपेंड करती है। तो एम्पलीट्यूड जितना ज़्यादा इंटेंसिटी उतनी ही ज़्यादा। तो कभी-कभी क्वेश्चन पूछा जाता है इंटेंसिटी डिपेंड किस पे करती है। अब यहाँ पे बात करते हैं Loudness या आवाज़ को मेजर करते हैं। आवाज़ को मेजर करने के लिए यूनिट यूज की जाती है। वो जो यूनिट है उसको क्या बोलते हैं हम, आवाज़ को मेजर करने की जो यूनिट है उसको बोलते हैं हम क्या, phon, F P H O N, phon या डेसिबल। किसमें मेजर किया जाता है इसको, डेसिबल में। डेसिबल में इसको हम डी बी से भी रिप्रेजेंट करते हैं, डेसिबल, ठीक है। स्मॉल डी कैपिटल बी लिख, ज़्यादातर का स्मॉल डी और कैपिटल बी ही लिखते हैं, स्मॉल डी और कैपिटल बी डेसिबल, ठीक है। तो डेसिबल क्या रिप्रेजेंट करता है, Loudness ऑफ the sound. अब जब हम बात कर रहे हैं Loudness की, तो Loudness में मतलब आवाज़ जो होगी, वो आवाज़ दो टाइप की पढ़ते हैं। एक कौन सी, साउंड, श्रिल साउंड जो हम सुन सकते हैं, कानों को हमारे चुभती नहीं है, अच्छी लगती है, ठीक है। जैसे महिलाओं की जो आवाज़ होती है काफ़ी सुरीली होती है, सुनने के बाद काफ़ी अच्छी लगती है, ठीक है। बट वहीं हॉर्सनेस जो होती है, ये अभी हम पढ़ेंगे पिच के बारे में, जो अगली प्रॉपर्टी है, पर यहाँ पे हम पढ़ रहे हैं साउंडनेस। साउंड और नॉइज में क्या डिफरेंस है, sound and noise, sound and noise. तो साउंड क्या है, एक सॉफ्ट म्यूजिक, जैसे रेडियो पे हमने लगा दिया गाना या मोबाइल में गाना बज रहा है, अच्छा सा मन बहल जा रहा है, मस्ती में आराम से मुंडी हिल रही है, गाना सुन रहे हैं, फुल मगन हो गए। लेकिन वहीं पे अगर हम ट्रैफिक में लगातार पे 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 चिल पो मची हुई है, गाड़ियों की खूब सारी आवाज़ आ रही है, तो वो क्या हो जाती है, नॉइज हो जाती है। तो एक माइन्यूट डिफरेंस होता है डेसिबल के अमाउंट में। हम अगर बात करें अप टू 90 डेसिबल, बेसिकली हम 90 डेसिबल तक की जो साउंड है इसमें बात कर पाते हैं। हम लोगों का जो कन्वर्सेशन होता है वो लगभग 50 डेसिबल का होता है, ठीक है। 90 डेसिबल तक के साउंड आपको अच्छे लग सकते हैं। 90 डेसिबल के बाद जो होते हैं लगभग 120 डेसिबल के जो साउंड होते हैं या हमारे कानों को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकते हैं। जैसे हैवी ट्रैफिक की बात करेंगे तो 120 डेसिबल का साउंड होता है, एक नॉइज़ हो जाता है जो कानों को बुरा लग सकता है। मिनिमम से अगर हम बात करें लीव्स, पत्तियां, पत्तियों की जो सरसराहट होती है ना, उसमें लगभग 10 से 15 डेसिबल की साउंड प्रोड्यूस होती है। पत्तियां सरसराती कब हैं, सरसराहट कब सुनाई पड़ती है पत्तियों की? ये गर्मी के दिनों में, स्पेशली सुबह मॉर्निंग टाइम में जब आप किसी पेड़ के आसपास ग-, गुजरेंगे तो आपको ये पत्तियां सरसराती हुई नज़र आ जाएंगी। उनकी जो फ्रीक्वेंसी, मतलब, आ, सॉरी, जो साउंड की Loudness होती है वो पिच को हम मेजर करते हैं इन डेसिबल, कितनी, 10 टू 15 डेसिबल होती है, ठीक है ना। इसके बाद है प्रॉपर्टी हमारे पास पिच। पिच एक ऐसी प्रॉपर्टी है साउंड की जो डिपेंड करती है पिच। पिच भी एक ऐसी प्रॉपर्टी है जो डिफ्रेंशिएट करती है in between the shrill and hoarse voice. जैसे Loudness डिफर कर रही थी सॉफ्ट एंड लाउड वॉइस में, उसी तरह पिच डिफ्रेंशिएट करती है श्रिलनेस एंड हॉर्सनेस, मतलब भारी आवाज़ है, जैसे हमारी आवाज़ आपको सुनाई पड़ रही होगी, अगर यही कोई महिला बोल रही होती है, लड़की की कोई आवाज़ होती है तो काफ़ी सुरीली सी आवाज़ आती है, तो वो श्रिलनेस और हॉर्सनेस को डिफ्रेंशिएट करती है कौन, पिच। और पिच डायरेक्टली डिपेंड करती है किस पे, pitch directly depend on frequency. Frequency जानते हैं सब लोग आप, फ्रीक्वेंसी सबको पता है ना फ्रीक्वेंसी क्या है। फ्रीक्वेंसी क्या होती है, number of vibration per second is termed as the frequency. तो एक सेकंड में जितनी ज्यादा फ्रीक्वेंसी होगी उतनी ज्यादा क्या होगी, पिच होगी। और अगर पिच ज्यादा है तो पिच डायरेक्टली डिपेंड करती है किस पे, श्रिलनेस पे। श्रिलनेस, श्रिलनेस कब होगी, जब मोर फ्रीक्वेंसी होगी, ज्यादा फ्रीक्वेंसी। और अगर लो फ्रीक्वेंसी है, लो फ्रीक्वेंसी पे आवाज कैसी हो जाएगी, हॉर्स।
हॉर्स साउंड प्रोड्यूस होगी कब? जब हम लो फ्रीक्वेंसी की साउंड प्रोड्यूस करेंगे। और अगर हाई फ्रीक्वेंसी की साउंड होगी तो आवाज़ में कैसी होगी? मधुरता होगी, सुरीलापन होगा। तो सुरीलापन को पहचानने के लिए अगर हम यहाँ पे बात करें ग्राफिकल पैटर्न पे, तो यहाँ पे देख सकते हैं इतनी सेम डिस्टेंस के लिए हमने दो ग्राफ बनाए हुए हैं। एक में हमारे पास फ्रीक्वेंसी के नंबर वन टू, और यहाँ पे जब बात करेंगे तो हमारे पास बहुत सारी वेव्स हैं एक साथ। तो अभी देखो यहाँ पे अगर एम्पलीट्यूड दोनों का हम क्या मान लें, बराबर है, मान के लें होगा बराबर, एम्पलीट्यूड यहाँ पे क्या हो जाता है, इक्वल हो जाता है। यहाँ पे एम्पलीट्यूड मैटर नहीं करता है, क्या हो जाता है, एम्पलीट्यूड इक्वल हो जाता है। एम्पलीट्यूड इक्वल तो हो जाता है, लेकिन यहाँ पे डिफ्रेंशिएट कौन करता है, फिर वेवलेंथ भी डिफर करेगी ना, क्योंकि जब वेवलेंथ की बात करेंगे तो यहाँ से लेके यहाँ तक की डिस्टेंस ही बचेगी वेवलेंथ, लेकिन यहाँ से लेके यहाँ तक की जो डिस्टेंस है वो इतनी बड़ी डिस्टेंस है, तो इसमें कम नंबर्स ऑफ वेव्स हैं तो वेवलेंथ इसमें ज़्यादा, इसमें नंबर ऑफ वेव्स ज़्यादा तो वेवलेंथ कम। ये चीज़ क्लियर रहेगी। इस पे बेस्ड भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, ग्राफ सीधे बना के पूछा गया है कि यहाँ पे अगर वेवलेंथ इतनी ज़्यादा है और इनकी वेवलेंथ इतनी है, और यहाँ पे कुछ नंबर्स दे दिए जाएँगे आपको और वहाँ पे पूछा जाएगा कि इनका रेशियो बताना है। तो यहाँ पे अगर हम बात करेंगे तो देखो फ्रीक्वेंसी के पैटर्न की बात करेंगे तो इसमें फ्रीक्वेंसी ज़्यादा, फ्रीक्वेंसी ज़्यादा तो आवाज़ की श्रिलनेस ज़्यादा, मतलब पिच ज़्यादा, ठीक है, इसलिए लड़कियों की आवाज़ काफ़ी सुरीली नजर आती है। वहीं अगर हम बात करें ये लो फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी लो इसका मतलब पिच कम, और पिच की वैल्यू कम इसका मतलब आवाज़ भारी, हैवी वॉइस, ठीक है। तो ये हो जाती है हमारे पास पिच। इसके बाद हम एक टर्म और पढ़ते हैं, क्वालिटी ऑफ साउंड, क्वालिटी या timber, इसको बोलते हैं हम क्या, timber. साउंड की ऐसी प्रॉपर्टी जिसके थ्रू हम साउंड की क्वालिटी यानी कि दो अलग-अलग इंस्ट्रूमेंट्स जो बज रहे होंगे उनकी फ्रीक्वेंसी और उनकी आवाज़ को डिस्टिंग्विश करने की जो एबिलिटी होती है वो क्या कहलाती है, timber या क्वालिटी ऑफ साउंड कहलाती है। जैसे एक साथ तबला और गिटार दोनों बज रहा है और जब आप उस कमरे में पहुंचेंगे तो तबला और गिटार दोनों की आवाज़ को आप अलग-अलग कर पाएंगे, यही आपकी क्या कहलाती है, क्वालिटी या timber. अब इसको अलग-अलग कैसे कह-, पहचान पाते हैं, जब यहाँ पे हम बात करते हैं तो जिनकी जो सब वेवलेट्स होती हैं, ठीक है, सब वेवलेट्स में डिस्टिंग्विश देखने को मिलता है। जैसे अगर हम बात करें इस तरह की जो फ्रीक्वेंसी है जनरेट हो रही है, इसकी वजह से इसके साथ कुछ सब वेवलेट्स भी यहाँ पे मूव करती हैं, ठीक है, और यही फर्दर नॉइज़ का काज करती हैं। लेकिन जब हम नॉइज़ के पैटर्न में जाएंगे तो हम ये देखेंगे ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन कि कैसे आवाज के साथ कुछ सब साउंड जो होते हैं एक सिंगुलर वे में आवाज का फ्लो ना होकर के मल्टीपल वे हो जाता है, तो वो क्या कहलाती है, नॉइज हो जाती है। यहाँ पे क्वालिटी और timber एक ऐसी प्रॉपर्टी है साउंड की जिससे हम पता लगा पाते हैं क्या कि साउंड कैसे डिपेंडेबिलिटी सोन कर रहा है, कि दो अलग-अलग फ्रीक्वेंसीज हैं और एक साथ अगर प्रोनाउंस होंगी तो हम उनके अलग-अलग फ्रीक्वेंसी के बिहाफ पे, उनके अलग-अलग वेवलेंथ के बिहाफ पे उनको डिस्टिंग्विश कर सकते हैं कि इनकी आवाज़ कैसी होगी और उनके इंस्ट्रूमेंट्स को हम आसानी से आइडेंटिफाई कर पाते हैं। ये क्या कहलाती है, तीसरी प्रॉपर्टी। एम्पलीट्यूड के बिहाफ पे अगर हम बात करें तो एम्पलीट्यूड हमारा डिफरेंशिएट का एक ग्राफ पेपर देख लो यहाँ पे, जैसे हमने यहाँ पे बताया क्या पिच के पैटर्न्स पे, वैसे ही एम्पलीट्यूड के पैटर्न पे आपका ग्राफ कुछ इस तरह से देखने को मिलता है। अगर ये ग्राफ आपका एम्पलीट्यूड रिप्रेजेंट कर रहा है और यहाँ पे पूछा जाए आपसे कि ये है आपका एक और दूसरा, यहाँ पे कर्व थोड़ा ज़्यादा हो गया है, इसको थोड़ा सा घुमा लेते हैं। अब, अब देखो वेवलेंथ यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक लगभग सिमिलर हो गई इनकी, और फ्रीक्वेंसी भी एक ही है, एक वेव नंबर, ठीक है ना। लेकिन अब यहाँ पे देखो ये जो हाइट है ये हमारी क्या होती है, एम्पलीट्यूड। एम्पलीट्यूड इसका ज़्यादा तो Loudness इसकी ज़्यादा, इसका एम्पलीट्यूड कम तो Loudness इसकी कम हो जाएगी, ठीक है ना। तो ये इस टाइप के आपके जो कॉन्सेप्ट थे यहाँ पे साउंड से रिलेटेड कंप्लीट होते हैं। अगर आपको किसी तरह से कोई भी डाउट रिलेटेड नज़र आता है तो कृपया कमेंट बॉक्स में नीचे लिखिएगा, या हम इंस्टाग्राम का लिंक आपको प्रोवाइड करा दे रहे हैं नीचे, ठीक है। DM करके आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं अगर आपको कुछ डाउट नज़र आते हैं, थ्योरी या कॉन्सेप्ट से रिलेटेड ऐसा कुछ बचा रह गया हो, ठीक है। बाकी आपके बोर्ड के क्विक रिवीजन के लिए ये आपकी सीरीज़ है, अच्छे से तैयार करते रहिए। तब तक के लिए धन्यवाद। अगले वीडियो में हम आपको उपलब्ध कराएँगे क्या इस सब्जेक्ट से रिलेटेड, टॉपिक से रिलेटेड जो इको पार्ट हमने पढ़ा था उनसे रिलेटेड कुछ न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स, ठीक है। तो अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो अपने दोस्तों को और अपने जानने वालों को, जो भी बोर्ड से रिलेटेड बच्चे हैं जो बोर्ड अटेम्प्ट करना चाह रहे हैं, उनको कृपया फॉरवर्ड करिए और उनको हेल्प कीजिए, मदद पहुंचाइए कि वो क्विकली भी क्या करें, रिवीजन कर सकें चैप्टर्स का, ठीक है। बाकी अगले अपडेट के साथ मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।